मंगलवार को भारी बारिश के कारण nagpur शहर के 70 से अधिक हिस्सों में पेड़ गिरे। पेड़ों की शाखाएं सड़कों पर गिरी। नागरिकों की दुर्दशा को देखते हुए निगम के दमकल विभाग और पार्क विभाग की टीम ने तत्काल सभी इलाकों में राहत कार्य शुरू कर दिया। काम दिन रात शुरू हुआ और कई हिस्सों में बुधवार सुबह तक चलता रहा। दोनों विभागों के समन्वित कार्य से शहर में स्थिति पर काबू पाया गया। बारिश के मौसम में किसी भी आपात स्थिति का सामना करने के लिए निगम तैयार है और नागरिकों की सुविधा के लिए विभिन्न स्तरों पर प्रयास किए जा रहे हैं। नागरिकों को किसी भी स्थिति में सहयोग के लिए एनएमसी से संपर्क करना चाहिए और स्थिति की जानकारी देनी चाहिए। यह अपील नगर आयुक्त और प्रशासक राधाकृष्णन बी ने की। जीपीओ चौक में पूर्व मंत्री रंजीत देशमुख के बंगले के सामने एक पेड़ की बड़ी टहनी गिरी। इस शाखा को हटाकर नागरिकों को राहत पहुंचाने के लिए दमकल विभाग और उद्यान विभाग ने बुधवार सुबह तक राहत कार्य किया। इसके अलावा केटी नगर उद्यान के पास, राम कूलर के पास, गिट्टी खदान चौक, बिनाकी मंगलवारी, शिवाजी स्टेच्यू, दटके अस्पताल के पास, कोतवाली रोड के पीछे दटके अस्पताल, Sitabardi petrol pump, Shantinagar colony, IBM road, Moti Masjid के पास, सीआईडी कार्यालय के पास, गिट्टी खदान पुलिस स्टेशन के पास, जैव विविधता कार्यालय road, Ramgiri Bangla road, Walker street, Ravi Nagar quarter परिसर और सड़क पुलिस लाइन तकली पुलिस मुख्यालय के पास, डॉगी नेट पुलिस उपायुक्त बंगला पुलिस मुख्यालय, रमई नगर उद्यान, लघु वेतन colony, Jaripatka, Janta Chowk colony park, TV tower चौक, उत्कर्ष नगर, नसूपरा उद्यान के पास, जेल रोड, रहटे कॉलोनी चौक, सदर मेट्रो कार्यालय के पीछे के क्षेत्र में अतिरिक्त आयुक्त का बंगला, Teknaka, Indora water tank, Indora street number 5, इन क्षेत्रों में गिरे पेड़ों और टूटी शाखाओं को हटाने की कार्रवाई की गई। जरीपटका रिपब्लिक नगर और जरीपटका चौधरी चौक पर train number M H forty nine U three zero eight zero और number M H forty nine U four seven seven five पेड़ गिरने से क्षतिग्रस्त हो गए। दोनों वाहनों पर गिरे पेड़ों को नगर निगम दमकल विभाग ने हटाकर दोनों वाहनों को बाहर निकाला। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, INBCN NEWS nagpur।